परिशद संबुधाय रहेशे चुकनी धंदेरा माँ छेपन रजवातों करीशे तेने लए जबात सामावेशे ग्युवानोंने चुकनी माँ प्राधाने आपने खवानू अमित चावडाय जनावयों खेड़तोंने पूरता भाव मड़े ते वो प्रयास कोंग्रेस कर्शे जिम्मेदारी बहुत सालों से समानने वारे हमारे साथी मनिश भाई दारा सथ्य लाखा भाई सभी यहाँ पर उपस्ति पत्रकार वारता में सभी प्रेस के सभी साथियों का स्वागत है यहाँ पर आप सबका धन्यवाद करना चाहूंगा कि पिछले एक साल से प्रभारी के रुप में काम करने का मुका मुझे मिला और मीडिया ने जो सहयोग हमें दिया उसके लिए आप सब कमें बहुत धन्यवाद करना चाहूंगा अभी जो बात अमित भाही ने यहाँ पर रखी, दो एप्रिल को कॉंग्रेस के अद्यक्ष रावुल गांदी जी, कॉंग्रेस की पूर्व अद्यक्षा सोनिया गांदी जी, पूर्व प्रधान मंत्री और हम सब के अदर्निया टॉक्टर मन्मोन सिंग जी, मैनिफेस्टो कमिटी के चेर्मन पूर्व वित्तमंत्री चिदंबरं जी, गवडा जी और सभी सीनियर कॉंग्रेस लीडर्स की उपस्तिती में हमारा जो मैनिफेस्टो है उसका रिलीज का कारे अक्रम बिल्ली में हुआ इस मैनिफेस्टो रिलीज करते वक्त कॉंग्रेस के मन में जो संकल्प है कि भारत के उजबल बुनियात के रूप में हम ये मैनिफेस्टो की तरफ देख रहे हैं, विकसीत भारत का जो हमारा ऽपना है, उसको पूरा करने के रुप में इस मैनिफे मैनिफेस्टों को हम देख रहे हैं और इसके माध्यम से हम नया इतिहास रचने के दिशा में हम जाना चाह रहे हैं ये कोई आट-दस लोगों ने एक साथ बैट कर कियो आप रयास नहीं है 2008 में जब चिदंबरम जी को और कई सारे कॉंग्रेस के नेताओं को राहु जिन ये जिम्बेदारी दी तब सिफ कॉंग्रेस के नेताओं से आप बात करो और कॉंग्रेस के नेताओं से चर्चा करके ये मैनिफेस्टों बनाओ ये कोई लाइन नहीं थी राहुल जी ने सबस्ट रूप से कहा था कि कॉंग्रेस की मन की बात के बजाए जन की बात इसमें आनी चाहिए और इसलिए लोगों में जाएए सभी स्तर और सभी राज्यों के लोगों से बात हो हर फिल्ड के सबसे बात हो ये इसमें सोच थी और इसलिए 20 सब कमिटीज इसमें ये मैनिफेस्टों के निर्मान में हमने बनाई 24 राचों में इसमें कंसल्टेशन्स पस्नली जाकर किये गए थे तीन केंद्रशासित प्रदेशों में ये काम हुआ था लगबग 60 locations पर हम लोग बैठे थे online भी हमने suggestions मांगे थे whatsapp के माध्यम से मांगे थे email के माध्यम से मांगे थे और लगबग 1,60,000 के आसपास online inputs भी हमारे पास इसमें आये थे और 121 public consultation ये manifesto के preparation में हमने किये थे आपको अगर याद होगा तो अमदाबाद है वलसाड है यहाँ पर मुनगेकर जी जो पूरवराज्यसभा के सांसद है मुंबई उनिवर्सिटी के वाइस चांसलर है सचिन राव जी हमारे वरिशनेता मुदुसुदन मिस्ट्री जी इन सबने consultations किये थे विजरात में यह जब consultation चल रहे थे और लोगों के मन की बाद हम जब निकाल रहे थे तो जब सामने कुछ बाते आई उसमें जो demonetization का नोडबंदी का जो effect हुआ हर साल दो करोड लोगों को रोजगार और नोकरी देनी का वादा करने वाली मोधी सरकार में नोडबंदी के वज़े से 4,70,70,70 नोकरी यह इसमें बही यह सामने आया है जो गब्बर सिंग tax इनों ने लगाया इसे छोटा व्यापारी आम लोग परिशान रहे tax के structure बदलते रहे और गुजरात से जादा किसको पता है कि जैसे जैसे गुजरात की विधान सभा की election नजदिक आती गई tax के structure में बदलाव करने की बात हुई Congress Party में पहले से यह बात रखी थी कि गंबर सिंग tax ये ठीक नहीं है ये सही मायने में GST नहीं है ये आम जो व्यापारी है उसके हित में ये GST नहीं है और ग्रहक के हित में भी ये GST नहीं है ये बात थी लेकिन सरकार ने उस वक्त मानने से इंकार किया पिधानसभा इलेक्षन के मद्यनजर कुछ बदलाव लाए और बाद में इन्होंने कुछ बदलाव किये है लेकिन सही मायने में ये गंबर सिंग tax अभी भी वैसाई है इसमें बहुत सारा बदलाव करने की जरूद है और Congress इसके लिए committed है अभी हमारे अध्यक जी ने बात कही किसानों की खेडूटों की बात हुई खास तोर से गुजरात का खेडूट गुजरात का किसान जिस परकार से परिशान है पिछले चार पात साल में देश में मोधी सरकार में और पिछले 22-23 साल में गुजरात में बारती जन्ता पार्टी की सरकार ने खेड़ूतों के उपर किसानों के उपर जो न्याय देना चाहिए वो न्याय दिया नहीं है आज आप देखेंगे तो किसानों के उपर लगवग एक लाख चार हजार का करजा अवसतन है हर किसान पर और इसलिए हम उसके दिशा में भी किसान को सही माइने में नयाय मिलना चाहिए यह हमारी सोच है जब महिलाओ को कंसर्टेशन में हमने बात की तो सुरक्षा के बारे में महिलाओ से बात आई जो बढ़ती किम्दे है इसके बारे में बात आई है और राहुल गांदी जी ने स्पष्ट रूट से मैनिफेस्टो कमिटी को और कॉंग्रेस के निताओं को कहा था कि हम जुमलों के राज़नीती में विश्वास नहीं रखते हम जो कहेंगे वो निभाना ये हमारा अजंडा है और इसलिए हम वही वादे करें जो हम निभास सके और लोगों की आवास और लोगों के मन में जो बात है वो हम रखें ये हमारा अजंडा है और इसलिए पाच बड़े वादे हमने इसमें किये है जो भी अमिद भाई ने कहा कि न्याय न्यूनतम आय योजना की बात हमने यहाँ पर की है बड़े बड़े कॉर्परेट्स को किसी को 30,000 करोड रुपे किसी को 40,000 करोड रुपे लगवक 3,000,000 करोड रुपे के करजे चंद कॉर्परेट्स के पिछले 4,000 साल में माफ हुए लेकिन किसान को उतनी ही परिशानी है आम लोगों को उतनी ही परिशानी है इसलिए जो न्याय योजना की हमने इसमें बात की हम 15,000,000 के जुमलों की बात नहीं करना चाह रहे है हम वोट लेने के लिए कुछ भी बात यहाँ पर करना नहीं चाह रहे है जो 15,000,000 की बात की गई और बात में अमिच्छा जी ने भी कहा कि ये तो जुमला था वो हमारी बात नहीं है हम 32,000 रुपए 20% जो सबसे गरीब लोग है उनके 20% लोगों के इसमें 32,000 रुपए हम डालने के दिशा में जा रहे है जैसे 5 साल में 3,60,000 रुपए तक देने के दिशा में हमारी इसमें सोच है और इसके पीछे का कारण यह है कि नोडबंदी और GST से अगर सबसे बड़ा जटका किसी को लगा है तो आम लोगों को और आम व्यापारियों को लगा है उनके जेब में का पैसा निकल गया है और इस माध्यन से हम गरीब आदमी के जेब में पैसा देना चाह रहे है ताकि इस देश के अर्थ वेवस्ता में पैसा आएगा तो GST और Demonetization से जो अर्थ वेवस्ता जाम हुई है वो सही माइने पर लाइन पर आएगी और अर्थ वेवस्ता लाइन पर आएगी तो आने वाले समय में सही माहने में देश विकसित होने के दिशा में जाएगा आज देश में अगर दूसरी सबसे बड़ी समस्या कुछ है तो वो रोजगार की है आप अमदाबाद के युवा से पूछे, आप राजपोट के युवा से पूछे, आप सुरत के युवा से पूछे, आप बलसाड के युवा से पूछे, वो कहता है रोजगार नहीं है और इसलिए हर साल मोदी जी ने कहा था, भारती जंता पार्टी ने कहा था 2014 में कि हम 2 करोड युवाओ को हर साल रोजगार देंगे 2 करोड युवाओ को नोक्रिया हम देंगे ये वादा उनका था पात साल में 2 करोड युवाओ का रोजगार तो बात छोड़ी है लेकिन दी मोनेटाइजेशन से लगबग 4 करोड से जादा नोक्रिया गई है ये सामने आया है और इसलिए हमने तई किया है कि सरकार में आते ही एक साल में जो 24 लाग सरकारी पत खाली है वो भरने के दिशा में हम मार्च 2020 की डेडलाइन रखेंगे और एक साल में वो भरने के दिशा में हमारा अजेंडा इसमें रहेगा जो रोजगार की बात है राहूल जी ने और कॉंग्रेस पार्टी ने स्पष्ट कहा है कि तीन साल तक जो कोई युवा रोजगार करना चाहेगा उसको कोई भी पर्मिशन के लिए किसी भी सरकारी दफ्त में हम जाना चाह रहे हैं आपने देखा होगा कि पीछे जब हमने ऐसी कभी बात की थी तब भी विपक्ष से कई बार सवाल पूछे गए और उसके जवाब हमने 2004 में और 2009 में भी दिये हैं जब पाच राजों के चुनाओं चल रहे थे आपको याद होगा 36 गड़ मद्यप् करेंगे और उस वक्त भारतिय चंता पार्टी हमसे ये बात कहती थी कि ये जूटे बाते कर रहे हैं हम सरकार में आये मुझे याद है जिस दिन सरकार फॉर्म होई उसके दुसरे दिन जब मैं डिबेट पर गया था तब मुझे वहाँ पर भारतिय चंता पार्टी के नेता कहा था कि 10 दिन में वादा आपने किया था कर्जा माफि का कॉंग्रेस की सरकार रे 36 गड़ मध्यप्रदेश राजस्तान में दो दिन में कर्जा माफि की बात की और उस दिशा में हमने काम शुरू किया पंजाब में भी हमने ये बात की वहापर हमने कर्जा माफि करके दिखा इसलिए अगर हम वादा कर रहे हैं तो वो वादा निभाना हमने हमारा अजंडा बनाया है हम कोई जुमलों की बात करते नहीं है जो कहेंगे वो करना हमारा अजंडा है खेडुतों के लिए किसानों के लिए सेपरेट खेडुतों का बजट किसानों का बजट ये हमारा इसमें अजंडा है MSP की बात मोधी जी ने तो कहा था कि 50% जादा देंगे लेकिन 50% तो कभी मिला नहीं MSP टिकलियर जितरा करना चाहिए उतना हुआने ना खरीदे के गेंदर बने ना पैसा किसानों के हाथ में गया और इसलिए हमने सेपरेट किसानों का बजट हर साल लाने के दिशा में हमारी उसमें हमने कमिंटमेंट की है और दूसरी सबसे बड़ी जो कमिंटमेंट केड़ूतों के परती किसानों के परती है कि विजए माल्या भाग सकता है निरो मोदी भाग सकता है और हजार उकरोड रुपे को ये चुना लगा कर भाग सकता है सरकार उनका कुछ नहीं करती है लेकिन किसी किसान का 50,000 रुपे करजा रहा 70,000 रुपे करजा रहा तो उसके खिलाफ क्रिमिनल केस्स करने की बात यहां पर कुई है और इसलिए सरकार में आते ही खेड़ूतों का करजा ये क्रिमिनल लाइन नहीं होगी liability नहीं होगी वो civil liability के रूप में इसके उपर काम होगा ये agenda और ये commitment हम इस देश के खेड़ुतों को किसानों को करना चाहते है कि किसानों की करदा माफी करना तो हमारी line है लेकिन खेड़ुतों को इस प्रकार से परेशान आने वाले समय में नहीं होगा गुजरात में खास तोर से मैंने देखा शिक्षा और स्वास्त में बहुत ज़्यादा काम करने की ज़रुवत है और यही commitment कॉंग्रेस पार्टी ने देश में रखा है अभी आप देखेंगे शिक्षा में एजूकेशन में जीडीपी के सकल घरेली उत्पात के तीन प्रतिशत से कम खर्चा होता है IIT है, IIM है, कई सारे उच्च शेक्षनिक संस्ताय है Primary Education, Secondary Education इनको strengthen करना हमारा आजंडा है और 6 प्रतिशत तक GDP के 6 प्रतिशत तक खर्च करना ये हमने हमारा लक्ष रखा है और उस दिशा में हम इन सभी सेक्षनिक संस्ताओं को जैसे Right to Education के हमने बात की थी Primary तक हमने ये किया था, अभी Secondary की भी हम बात कर रहे है कि Right to Education Secondary तक हो और आपने देखा होगा कि हमने पहले जब 2004 में जब हमने हमारा Manifesto दिया था उस वक्त हमने नरेगा की बात की थी और जब नरेगा की बात की थी तब विरोधी पूछ रहे थे पैसे कहा से लाओ के हमने पैसे लाए नरेगा पुरे देश में चल रही थी चल रही है प्रधान मंत्री जी ने क्रिटिसाइज किया लेकिन प्रधान मंत्री को उससे वो बाजू नहीं कर सके उनको भी उसको आगे लेकर जाना पड़ा क्योंकि ये स्कीम उस प्रकार से योजन हमने बनाई थी 2009 को जब हमने गोशना पत्र दिया तब हमने Food Security Act की बात की थी और तब भी भारतिय जन्ता पार्टी ने और हमारे विपक्षी लोगों ने मजाग उड़ाया था कि पैसे कहा से लाओगे कहा से आएगा पैसा हमने 2013 में Food Security Act पास किया उसके लिए पैसे भी लाए प्रोविजन्स भी हमने किया और उस दिशा में हमारा काम शुरू है जो जो वादे हमने किये वो वादे की तरफ हम जाना चाह रहे है ये गोशना पत्र में हम स्वास्त के लिए